पुरे लाइफ जो आज देखने मिल रहे तो आप लोगो थांक यू और लव यू अल लव यू आपको आपको अईसा रिलेशन जो आपके साथ हमेशा चलने वाला इस ज़र के बार भी ओ रिलेशन काम्याब देगा हां मेरे दोग बहुत अच्छे दोस्त बनें अभिशेक और अल्विस तो मुझे लगता है यह दोनों दोस्त मेरे साथ जिंदगी भर के लिए दोस्त रहने वाले हैं कि इतना पहर था अभिशेक मलान जो शुरुआत से उस जर्णी के हिस्सार है मुझे अगर क्योंकि अल्विस बहुत स्ट्रॉंग प्रिस्नालिटी है बट अगर मुझे जर्णी वोइस दिखा जाएगा तो बिग बॉस में हर दिन सर्वाइव करना वो भी बहुत बड़ी बात है तो मुझे जर्णी में अगर कंपैरिजन किया जाया है तो मुझे लगता है कि अभिशेक को ज्यादा स्ट्रॉगल करना परा बट अगर एल्विस जीता है तो वह भी डिजर्विंग है क्योंकि कही नगे जनता उनको बहुत ज्यादा पसंद की है बट फिर अगर स्ट्रॉगल बोला जाएगा तो जो वाइल काड आते हैं उनको स्ट्रॉगल कम करना पड़ते है क्योंकि वहां एक एक दिन भी सर्वाइव करना बहुत बड़ी बात है अब बात है कि अंदर अगर अभिशेक भी मेरे कितना भी जिगरी है बट हम गेम को जब गेम की थरा देखते हैं कि यहाँ पर मेरे अपनी बहन भी होती बड़ जब आत फियर गेम का आता है क्ई वहां पर 6 दिन रहना और जब हम वहां रहें कभी जब आपको लोग रिजेक्ट करते हैं या आपको नॉमिनेट करते हैं और जब आपसे जगरे करते हैं तो एक पॉइंट पर आता है यार मुझे यहां नहीं रहना है, मुझे घर जाना है, फैमिली के पास जाना है, तो वहां एक एक दिन सर्वाइव करना बहुत बरी बात है, तो अगर देखा जाए तो Elvis का जड़नी तो कहीं न कहीं हाफ ऐसी ही, क्यूंकि एक महीने में तो लोग वैसी इनरजेटिक रहेगा, बट नो डाउट Elvis का क्यारेक्टर, मतलब ऐसा है कि उसको कोई देखेगा तो देखते रहेगा, मतलब वह बहुत मज़िदार क्यारेक्टर है, तो वह जीता हो और Elvis मेरा दोस्त है, तो हम खुश बहुत जादा है कि Elvis जीता है, बट अब अभिश हो रहा है कि अगर कोई wildcard जीता है, वो भी मेरा दोस्त, तो I am very happy दोनों खेली, मुझे लगता है कि wildcard का एक थोड़ा ये भी फायदा होता है कि वो बहार से सीजन देखके आता है, तो उसको और लेडी पता रहता है कि कौन अच्छा है, कौन सच्छा है या फिर कौन चल रहा है, तो कहीं ने कहीं, पर मुझे ऐसा नहीं लगता है कि Elvis का ये strategy होगा, कि जाके इन लोग से ही दोस्ती करना है, बट एक होता है कि मतब समझ में आ जाता है कि ये बंदे लोग सही है, तो Elvis कहीं ने कहीं दिल से भी connect हुआ है हम लोग से, सिर्फ ऐसा नहीं कि मनीशा और अभिशे की strong personality है या जो भी, ये बिलकुल बेबी का top 4 में भी deserving है, क्योंकि मेरा मानना है कि मुझे कोई कितना इंसल्ट कर रहे हैं, या कुछ भी बोले, बट एसा कंटेस्टेंट हम देखते हैं, उन्होंने मुझे बहुत बार वो किया, नॉमिनेट किया, बट हम आज तक उसको कभी नॉमिनेट नहीं किया, क्योंकि मेरा कोई में को कितना भी बोल दे, बट जब game का बात आता है, तो हम बहुत honest उसको लेके, अगर कोई बंदा मुझे deserving लगता है, तो हम उसको कभी नॉमिनेट नहीं करेंगे, मुझे लगेगा नहीं, अगर वो लड़ी भी है, उसने इस शो के लिए बहुत पुछ किया है, तो मेरा ऐसा नहीं है कि हम पर्सनल दुसमनी, नॉमिनेशन में कुछ बेबी का डिजर्फ करती थी टॉप फोर, तो वो आई, तो वो आई, तो सिस्टम ने पूरा सिस्टम हिलाया, और सिस्टम का सिस्टम हम हिलाएं, मुझे लगता है अगर साथ दिन अगर जो भी जनता मुझे देखे है, तो कही न कहीं मुझे इतना बोलना नहीं परेगा, बट हम कभी भी दोस्ती सरेफ फाइदे के लिए नहीं करते हैं, मेरा जो कैनेक्शन है वो चाहे अभिशे को या एलवे सो उनसे बहुत प्योर और एकदम दिलवाला है, अगर हम घर के अंदर कर रहा है, तो बहार भी करेंगे, तो इससे को कुछ भी करते हैं अगर जो जनता मेरा जर्नी देखा है तो हम किसी को कुछ भी कर तो दिल से देते है, मेरे अंदर बहुत प्यार भड़ा हुआ है तो हम जो करते हैं तो ऐसे दिल से करते हैं ऐसा कुछ नहीं है लोग आपको बिक बॉस में पसंद करेंगे लेकिन विल भी नौट फिल्म में आपको बॉल नहीं लेगा तो क्या आप कुछ उनसे बात करेंगे कि इस तरह से उन्होंने आपको पर बला है बहुत बड़ा एक फिल्म इंडस्टी की सबसे बड़ी अक्रेस भी एक बयादी आपकोई कोई बात नहीं हम यहीं कहेंगे कि हम उनको पॉजिटिविटी के साथ जवाब देने चाहेंगे साथ मुझे लगता है कि विनर कोई भी बना हो ऐसे अंदर से फील आ रहा है कि जंता का दिल अगर कोई सबसे जादा जीती है तो वो मनीशा रानी है और आगे इन फ्यूचर जब हम कोई मूवी मिलेगा या अलबम मिलेगा तो उनलों का यह जो सोच होगा वो भी साथ एक हो क्या कुछ सीखा है थोड़ा थोड़ा कम बोल कम तो नहीं बोल सकते हैं बट मेरा ना वही है कि सामने वाला कम जादा सुनते नहीं है तो अभी कहने थोड़ा सुनेंगे भी जैसे आप लोगा सुनके बोल रहा है बनाम किसी को बोलने पी निदे ऐसा होता है मेरे साथ तो सा यहीं